Social and political movements हम जानते हैं और हमारे लिए ये बहुत अहम भी है कि हम इसको तफसील से समझ सकें कि जो सोशल एंड पॉलिटिकल मूवमेंट्स पूरी दुनिया के अंदर स्टार्ट हैं और बार बार इसकी तरफ ध्यान जाता है कि आखिर लोग तहरीक चलाने पर क्यों मजबूर हो जाते हैं, शौकिया चलाते हैं, क्या उनके पीछे क्या फ़लसफ़ा होता है। तो as a student of political sociology it is quite important to understand the concept of social and political movements, their reasons, their logics, why they are relevant in the field of political sociology. So while defining the social and political movements, there are very important definitions, like uh, there are various reasons behind the study of social movements. Firstly, we, we are going to understand this topic, that why we study social movements, to understand what people accomplish of their protest. Right? लोग जब एहतजाज करते हैं तो असल में वो हासिल क्या करना चाहते हैं, उनके पेश नज़र क्या मकासद होते हैं। To learn about political and public policies. लोग जब ये समझना चाहते हैं कि उनके बारे में जो पॉलिसी मेकिंग हो रही है, अगर उन्हें किसी चीज़ पर एतराज़ है या वो किसी चीज़ को अपने लिए बेहतर नहीं समझते, तो बाज़ औक़ात वो एहतजाजी तहरीकें शुरू कर देते हैं और अगर एहतजाज ना भी करें तो वो कोशिश करते हैं कि इन पॉलिसीज़ की वजाहत हो सके। So to understand the sources of conflict and change in society. Then it also aids in finding more about human behavior and beliefs. Social and political movements आमतौर पर इंसानों के रवैयों का इजहार भी होती हैं, ख़ास तौर पर उनके अकायद जो जिनकी बुनियाद पर उनके रवैये डिटरमिंड होते हैं, और बाज़ औक़ात वो रवैये जो किसी गलत हिकमत अमली जो हुकूमत की हो या निज़ाम की हो या माशरे की हो, उसके नतीजे के तौर पर भी लोगों के अंदर ऐसे रवैये जो हैं पैदा होते हैं जिनके इजहार के लिए बाज़ औक़ात तहरीकें जो हैं वो चलाई जाती हैं। So the above mentioned features about the social movements, they predict that the study of social movements is an important source of understanding the strong link between society and politics, which is core study matter of political sociology. Political sociology और क्या है? लाज़मी बात है कि सोशियोलॉजी एंड पॉलिटिक्स को समझना है। So the definition of political uh, uh, definition of social and political movements, that they are organized efforts to promote or resist change in society that rely at least in part on non-institutionalized form of political action.
Another definition, that is the networks of informal interactions between a plurality of individuals, groups or an organization engaged in a political or cultural conflict on the basis of a shared collective identity. बाज़ औक़ात जो तहरीकें होती हैं वो इस बेस पर भी ज़्यादा एक्टिव हो जाती हैं कि जो उसके अंदर लोग शामिल होते हैं उनकी कोई मुश्तरका आइडेंटिटी होती है, यानी उनकी ख़ास पहचान किसी लिसानी बुनियाद पर, किसी मजहबी बुनियाद पर, और उनके मकासद जो हैं वो भी कई दफ़ा एक से होते हैं। So the social movement is comprised of their definite and specific social movements organizations. बाज़ औक़ात जो सोशल मूवमेंट्स होती हैं उनकी बुनियाद ये होती है कि वो किसी ख़ास मुनज़्ज़म ऑर्गेनाइजेशन के साथ लिंक्ड हो जाती हैं। ख़ास तौर पर ऐसी बहुत सी तहरीकें जो अमेरिका में या वेस्ट के अंदर चलाई जाती हैं, उनके पीछे बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व होती हैं जो एक्टिवेट करती हैं लोगों को किसी ख़ास तनाजुर में, किसी ख़ास मसले के ऊपर वो लोगों को इकट्ठा करती हैं और फिर लोगों को प्लान करके एक्टिव करती हैं कि वो किसी तहरीक का हिस्सा बने ताकि वो अपने नज़रियात, अपने ख़यालात, अपना एहतजाज हुकूमत वक्त तक पहुंचा सकें। बाज़ औक़ात ये तहरीकें हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ नहीं होती, लेकिन किसी न किसी ख़ास मसले की बुनियाद पर होती हैं, जैसे आजकल माहौलियात का मसला है। अब माहौलियात की बेहतरी की खातिर अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन या कुछ ऑर्गेनाइजेशंस मिलकर लोगों को मोबिलाइज़ करें और उनसे कहें कि आएँ हम एक तहरीक चलाते हैं कि जो दुनिया के अंदर जो माहौलियात के असरात की वजह से लोगों की ज़िंदगियां मुतासिर हो रही हैं, उन बुरे असरात से हम लोगों को, माशरे को कैसे बचा सकते हैं। तो ये सारी जो मिलकर जदोजहद की जाएगी, ऐसी जो तहरीकें होती हैं जिनका ख़ास मतलब होता है, ख़ास मकसद होता है, ये तहरीकें सोशल मूवमेंट्स कहलाती हैं। बाज़ औक़ात इन तहरीकों के साथ कुछ पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स भी मैच कर जाते हैं, तो फिर ये सोशल एंड पॉलिटिकल मूवमेंट्स के ज़मरे में आ जाती हैं और फिर मिलकर जो हैं वो अपने अपने मकासद की तरफ लोग जो हैं या ऑर्गेनाइजेशंस या लीडर्स वो मिलकर जो हैं वो अपनी मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार करते हैं।